सभी साथियों को राम राम नमस्कार। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UP Police Constable की भर्ती के बारे में और इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं आपकी आंसर की डेट के बारे में कि आपके आंसर की कब तक जारी हो जाएगी, क्योंकि एग्जामिनेशन खत्म हो जाने के बाद अब हर कोई कैंडिडेट ये जानना चाहता है कि एग्जैक्ट हमारे कितने नंबर बन रहे हैं, जिससे कि आइडिया लगाया जा सके। हालांकि बच्चों ने अनऑफिशियल तरीके से जो अलग अलग कोचिंग सेंटर्स वगैरह हैं उनके द्वारा जो आंसर की प्रोवाइड कराई गई है उससे चेक कर लिया, लेकिन फिर भी कंफर्म आपकी ऑफिशियल आंसर की से ही पता चलता है कि कितने आपके नंबर बन रहे हैं। तो इसके लिए आप सभी को पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। और सबसे पहले आप सभी के एग्जामिनेशन सकुशल संपन्न हो जाने के संबंध में आप सभी को बहुत बहुत बधाई कि भाई एग्जामिनेशन पूरी तरह से ट्रांसपेरेंसी के साथ कंप्लीट हो गया। आगे बढ़ते हैं और पूरी जानकारी आप सभी को देते हैं और बताते हैं कि कब तक आपकी आंसर की जो होगी वो रिलीज हो जाएगी। तो आगे बढ़ते हैं। तो देखो, सबसे पहले आप सभी को बता दें कि ये पहले जब आपका रेडियो ऑपरेटर वाला जो एग्जामिनेशन हुआ था, क्योंकि रिसेंट में वही एक एग्जामिनेशन कंप्लीट हुआ है। अगर आप उस भर्ती की देखेंगे तो उसकी डेट मैंने पहले से ही क्लियर कर दी थी कि इस डेट को आपकी आंसर की रिलीज हो जाएगी और आंसर की रिलीज होने के बाद लिंक भी प्रोवाइड करा दी थी, लेकिन बहुत सारे लोगों को लगा कि अभी आंसर की नहीं आई और इस डेट को नहीं आएगी, जबकि एग्जैक्ट उसी डेट को आपके आंसर की आ गई थी। अब यहाँ पे अगर हम रेडियो ऑपरेटर वाले की बात करें तो असिस्टेंट ऑपरेटर का जो एग्जामिनेशन था वो 8 फरवरी 2024 को खत्म हुआ था। 8 फरवरी 2024 को एग्जामिनेशन खत्म होता है और यहाँ पे आंसर की अगर हम बात करें तो 24 फरवरी को जो आपकी आंसर की होती है वो जारी हो जाती है, यानी कि 15 दिन का समय लगता है आपकी आंसर की जारी होने में जो आपकी रेडियो ऑपरेटर वाली भर्ती थी उसमें। अब ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है कि 15 दिन का समय अगर इस भर्ती में लगा है तो 15 दिन का समय आपकी UP Police Constable वाली भर्ती में भी लगेगा। तो वो पॉइंट भी मैं आपको क्लियर कर देता हूं। देखो, 31 तारीख को, 31 अगस्त को आपका एग्जामिनेशन खत्म हो गया है। अगर हम मैक्स लेके चलें तो यहाँ पे आप सभी को बता दें कि 15 सितंबर तक जो आपकी आंसर की होगी वो रिलीज हो जाएगी। हालांकि देखो टाइम इसमें लगेगा क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ कैंडिडेट बहुत ज्यादा है, तो वो सारी चीज भी देखते हैं पूरी तरीके से, प्रॉपर तरीके से सारी चीजें सही हुई है नहीं हुई है वो भी क्रॉस चेक वगैरह की जाएंगी। और उसके बाद जो आपकी आंसर की होगी विद इन 15 डेज आपकी आंसर की रिलीज हो जाएगी। 15 सितंबर तक आपको आंसर की ऑफिशियली देखने के लिए मिल जाएगी, जिसके बाद आप उसके लिए ऑब्जेक्शन वगैरह लगा सकते हैं। तो ऑब्जेक्शन वगैरह लगाने के लिए भी आपको लगभग 7 दिन का समय दिया जाएगा, तो उसके बीच में जिसे भी डाउट है वो सभी ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। आप सभी को इसके बारे में एग्जैक्ट डेट मिल जाएगी। साथ ही में जैसे ही आपकी आंसर की आएगी तो सबसे पहले आप सभी को ये लिंक प्रोवाइड करा दी जाएगी। साथ ही में बहुत सारे बच्चे क्या है नॉर्मलाइजेशन को लेके काफी ज्यादा परेशान है कि यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन में क्या होगा, किसे ज्यादा बेनिफिट होगा, किसे कम बेनिफिट होगा। इसके बारे में भी मैं अगर बात करूं तो देखो, नॉर्मलाइजेशन आपके बेनिफिट के लिए है कि जब पेपर का लेवल अप एंड डाउन हो तो उसे वहां पे एवरेज किया जा सके। तो उम्मीद यही है कि नॉर्मलाइजेशन से किसी को नुकसान नहीं होगा और जिसे नुकसान हो रहा है उसे नॉर्मलाइजेशन से बचाया जा सकेगा। यही चीजें देखने के लिए मिलेंगी। अब नॉर्मलाइजेशन में कोई किसी भी शिफ्ट में कितने भी नंबर बताए, लेकिन एग्जैक्ट जब आपका रिजल्ट जारी होता है तो उसके बाद ही ये चीज क्लियर हो पाती है कि भैया आपको नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर मिले। क्योंकि देखो, आप ऐसे समझो कि पेपर किसी का हार्ड है, इस चीज से कंफर्म नहीं होता कि हार्ड है, कि हमने देख लिया हमें हार्ड लग रहा है, उस चीज से कोई मतलब नहीं है। मेन जो मतलब है वो है कि उस शिफ्ट के बच्चों का जो एवरेज स्कोर है वो कितना जा रहा है। मान के चलो तीन पेपर हुए, एक में मान लेता हूं पहला हुआ, दूसरा हुआ और तीसरा हुआ। इसका पेपर सबसे इजी था अगर बाहर देखते हैं। फिर इसके अलावा यहाँ पे इसका पेपर मॉडरेट था और इसका हम मान लेते हैं इसका मॉडरेट था और ऊपर वाले का हार्ड था, इस तरीके से मान लेते हैं। लेकिन एक्चुअल में क्या होता है कि जब बच्चों का रिजल्ट आता है तो उसके बेसिस पे यहाँ पे देखने के लिए मिलता है कि यहाँ पे एवरेज स्कोर जो रहता है वो सबसे कम रहता है। अगर एवरेज स्कोर फर्स्ट वाले पेपर में सबसे कम है तो सीधी सी बात है कि हार्ड शिफ्ट इसे माना जाएगा, ना कि इसे। तो यही चीजें डिपेंड करेगी नंबर ऑफ कैंडिडेट जो एग्जाम में बैठे हैं उन्होंने कितना बढ़िया परफॉर्मेंस किया है, कौन सी शिफ्ट में लोएस्ट स्कोर जा रहा है उसके अकॉर्डिंग डिसाइड होगा कि कौन सी शिफ्ट में सबसे ज्यादा नॉर्मलाइजेशन मिलेगा और कौन सी शिफ्ट सबसे ज्यादा हार्ड है। इसका अनुमान लगाया जा सकता है लेकिन एग्जैक्ट वो तभी पता चलेगा। तो ये पॉइंट भी आपका क्लियर रहना चाहिए। साथ ही में आंसर की आपकी 15 सितंबर तक जारी हो जाएगी। उम्मीद करता हूं कि आपने बहुत बढ़िया स्कोर किया होगा। अभी आपका जो स्कोर आ रहा है वो कमेंट करके जरूर बताइएगा। जो भी आपने अनऑफिशियल आंसर की वगैरह से चेक किया है कमेंट करके बताना है कि कौन सी कैटेगरी और कितना स्कोर आपका आ रहा है। तो ये सारी चीजें आप सभी को टाइम से मिलती रहेंगी, तो इसके लिए कनेक्टेड रहना। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।